Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे NavratriSpecial BananaChips.
So friends, start करते हैं हम बनाना व्रत में खाने वाली क्रंची करारी केले की रेसिपी। इसके लिए हमने पाँच से छः केले के पीसेस लिए हैं। अब इन सारे केलों के हमें छिलके को निकाल देना है और अलग कर लेना है। अब हमें इसे फटाफट से एक बाउल ले लेना है और उस बाउल में हमें डालना है पानी और उसमें डालना है हमें सारे केले। हम इन सारे केले को पानी में इसलिए डालेंगे ताकि केले का कलर काला ना हो। अब हम लेंगे एक चिप्स कटर, उससे हम एक एक केले को लेके गोल गोल शेप देते हुए काटते जाएंगे, बिल्कुल इस तरह का देख सकते हैं आप, ऐसे ही राउंड राउंड शेप। अगर आप चाहें तो लंबा शेप भी दे सकते हैं, अपने मनपसंद के शेप में आप इसे काट सकते हैं। मैं इसे राउंड राउंड शेप दे रही हूँ। फटाफट से हमें सारे केले को चिप्स कटर से काट लेना है। फ्रेंड्स, जैसे जैसे मैं करती जा रही हूँ ना, अगर ऐसे ही आप फॉलो करेंगे हमारी रेसिपी को तो आपकी भी चिप्स एकदम कुरकुरी, क्रंची और करारी बनेंगी। सो फ्रेंड्स, सारे केले हमने चिप्स कटर से अच्छे से राउंड राउंड शेप करके काट लिए हैं। अब इन्हें हमें रखना नहीं है, फटाफट से क्या करना है, फिर से एक बाउल लेना है और उसमें हमें डालना है पानी। अब हम इस पानी में ऐड करेंगे आधी चम्मच, आधी बड़ी चम्मच नमक ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि नमक हमारा पानी में घुल जाए। अब इसके बाद हमें क्या करना है कि हमने जो चिप्स कटर से अपने केले काट के रखे थे ना, उन सारे केलों को इस पानी में मिक्स कर देना है। इससे क्या होगा ना कि जो हमने पानी में नमक मिक्स किया है वो हमारे केले में अच्छे से उसका टेस्ट, नमक का टेस्ट अच्छे से आ जाएगा केले में, तो इससे हमारी चिप्स बहुत ही अच्छी लगेगी। सफ़ेद नमक नहीं डालना है हमें, यहाँ पे हमने सेंधा नमक यूज़ किया है। और हमें क्या करना है, अगर आप बिना व्रत में बना रहे हो तो इसमें हल्दी ऐड कर देना, उससे क्या होता है ना, इसका कलर बहुत अच्छा आता है। सो फ्रेंड्स, दस मिनट हमने इसे स्टोर करके रखा था, दस मिनट बाद हमने इसे खोला है। अब हमने जो नमक डाला था ना, उसका टेस्ट अच्छे से केले में आ चुका है। सो अब हम क्या करेंगे, थोड़े-थोड़े केले को निकाल के एक कपड़े पे इसे फैला देना है और क्या करना है, इसके पानी को अच्छे से सुखा देना है। ज़्यादा हमें इसे रब नहीं करना, हल्के हाथों से इसे सुखाना है। जैसे कि इसका पानी ख़त्म हो जाए तो हम तेल गरम करेंगे। तेल हमारा अच्छे से हाई फ्लेम पे गरम होना चाहिए। तेल अगर अच्छे से गर्म नहीं होगा तो हमारे चिप्स कुरकुरे नहीं होंगे। सो ध्यान रखें इसका कि तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए। अब हम क्या करेंगे, गरम गरम तेल में केले के चिप्स को जो हमने काट के रखा था उसे डाल देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसे अच्छे से तलेंगे। सच में फ्रेंड्स, इस केले के चिप्स बहुत ही कुरकुरे और करारे होते हैं। सो फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।
अब हम इसे एक तरफ से जब ये हमारे केले सिक जाए ना तो हमें इसे पलट के दूसरी तरफ कर देना है। दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से सेक लेना है। फ्रेंड्स, हमें केले के चिप्स को तलने में टोटल तीन से चार मिनट ही लगते हैं। सो आप इसे अच्छे से तलें मीडियम टू हाई फ्लेम पे और इसे अच्छे से क्रंची होने दें। जब हमें लगने लगे कि हमारे केले हल्के बहुत क्रंची हो चुके हैं तो हम इसे थोड़ी देर और सेकेंगे और उसके बाद हम इसे प्लेट पे निकाल लेंगे। सच्ची में फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे होते हैं, सो आप इसे ट्राई ज़रूर करना। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारे चिप्स रेडी हो चुके हैं। ऐसे ही करके हमें सारे केलों को तल लेना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से तल लेना है इसे। जब ये एक तरफ से सिक जाए तो हमें इसे दूसरी तरफ भी सेक लेना है और ये जब रेडी हो जाए तो इसे हमें प्लेट में डाल के सर्व करना है।
फ्रेंड्स, इस केले के चिप्स को मैं और चटपटा बनाने के लिए क्या करती हूँ, अगर ये जानना है तो हमारी पूरी वीडियो ज़रूर देखना। आगे मैं आपको वीडियो में बताऊँगी कि इस केले के चिप्स को और चटपटा कैसे बनाते हैं हम। सो देख रहे होंगे आप, हमारे केले के चिप्स बिल्कुल भी रेडी है और ये देख के ही बहुत अच्छी क्रंची और करारी लग रही है। कोई भी व्रत हो फ्रेंड्स, आप इस केले के चिप्स को बना के खा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने बताया था मैं इसे और चटपटा बनाऊंगी। सो मैं अब इसमें स्प्रेड करने जा रही हूँ थोड़ा सा जीरा पाउडर। चुटकी, एक चुटकी हम जीरा पाउडर लेंगे और इसे स्प्रेड कर देंगे। हम लेंगे एक चुटकी काली मिर्च पाउडर, उसे भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इन सारे मसालों को मिक्स करके हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही क्रंची, कुरकुरे, टेस्टी, करारे, चटपटे केले के चिप्स बनेंगे हमारे। फ्रेंड्स, हमारे चिप्स बन के रेडी हैं। सो आप इसे नवरात्रि में ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें या फिर कोई भी व्रत हो आपका, आप इसे बना के ज़रूर से ज़रूर खाएं और इस चिप्स के मज़े लें। और फ्रेंड्स, हमारी वीडियोस को लाइक करना मत भूलना, इतनी मेहनत की है आपके लिए। सो फ्रेंड्स, एक लाइक तो बनता है ना। सो फ्रेंड्स, हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर करना।
और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो शेयर भी करना और सब्सक्राइब भी करना। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही सपोर्ट करते रहना हमारे यूट्यूब चैनल को। हम आपके लिए ऐसी नई नई चटपटेदार, मीठी तीखी रेसिपीज़ लाते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारे केले का चिप्स बन के रेडी है। फ्रेंड्स, मैं आपको इसका क्रंचीनेस दिखाती हूँ कि कितना क्रंची और कुरकुरा बना ये। आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, देख सकते हैं आप कितना क्रंची बना ये। फ्रेंड्स, ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखना हमारे चैनल के साथ और हमें सपोर्ट करते रहना। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।
Bye bye friends and take care. Thanks for watching.